Welcome to LK Academy. I am Akash Mehta. We'll discuss the current affairs of the March first week. Let's start with the first news. हमारी पहली न्यूज़ है ऑपरेशन गंगा के बारे में। ऑपरेशन गंगा आप सबको अभी पता ही है कि अभी रशिया और यूक्रेन के बीच में वॉर चल रहा है और हमारे जितने भी इंडियन सिटीजन्स यूक्रेन के अंदर फंस गए हैं उनको रेस्क्यू करने के लिए गवर्नमेंट ने ये मिशन को लॉन्च किया है, राइट? यस। अभी गवर्नमेंट ने इस मिशन को पूरा करने के लिए International Committee of the Red Cross के साथ पार्टनरशिप की है, जिसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? जिनीवा के अंदर। अभी ये संस्था का मेन रोल ये है कि वॉर की वजह से यूक्रेन का जो एयर स्पेस है वो बंद है, तो यूक्रेन के अंदर से हमारे इंडियन सिटीजन को उसकी जो बॉर्डर कंट्री है हंगरी, रोमानिया, स्लोवाकिया, पोलैंड, जितनी भी उसकी बॉर्डर कंट्रीज है वहाँ तक लाने का काम कौन कर रही है? ये संस्था International Committee of the Red Cross. फिर ये बॉर्डर कंट्रीज से इंडिया में लाने के लिए गवर्नमेंट ने एयर इंडिया के साथ उसके साथ पार्टनरशिप की है। और इंडिया के अंदर पर्टिकुलर प्लेन की बात करें तो बोइंग 787 प्लेन का यूज़ किया जा रहा है ये पूरे मिशन को एग्जीक्यूट करने के लिए। देखो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से अभी रिसेंटली गवर्नमेंट ने ऑपरेशन गंगा लॉन्च किया है, कौन सी कंट्री में से इंडियन सिटीजन को रेस्क्यू करने के लिए? यूक्रेन के अंदर। इसके लिए गवर्नमेंट ने कौन सी एयरलाइन के साथ पार्टनरशिप की है? एयर इंडिया के साथ। और कौन सी संस्था के साथ पार्टनरशिप की है कि जो इंडियन सिटीजन को वॉर प्रोलॉन्ग यूक्रेन के अंदर से उसके बॉर्डर कंट्री तक लाने के लिए मदद कर रही है? International Committee of the Red Cross. Okay, I think आपको समझ में आया होगा, ठीक है। ओके, अभी उसी मिशन के लिए गवर्नमेंट ने टोटल चार मिनिस्ट्री को ये काम सौंपा है। उसके अंदर पहला नाम है हमारे Minister of the Housing and Urban Affairs and Petroleum and Natural Gas Hardeep Singh Puri. Second नाम है Minister for the Law and Justice Kiren Rijiju, Civil Aviation Minister Jyotiraditya Scindia और Minister of State for the Road Transport and Highway and Civil Aviation General V K Singh. तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से गवर्नमेंट ने कौन सी मिनिस्ट्रीज को ये काम सौंपा है कि to oversee the Operation Ganga to rescue the Indian citizen from the Ukraine. तो ये चार minister Housing and Urban Affairs and Petroleum Natural Gas के Hardeep Singh Puri, Minister for the Law and Justice Kiren Rijiju, Civil Aviation Minister Jyotiraditya Scindia और Minister of State of Road Transport and Highway and Civil Aviation General V K Singh. उसके अलावा गवर्नमेंट ने एक ट्विटर हैंडल भी लॉन्च किया है, ऑपरेशन गंगा हेल्पलाइन। और ये एक ट्विटर हैंडल कौन से मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया? मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स ने। I think आपको समझ में आया होगा कि क्या है ऑपरेशन गंगा। नेक्स्ट न्यूज़ के बारे में बात करें, अभी रिसेंटली इंडिया और जापान के बीच में एक मिलिट्री एक्सरसाइज कंडक्ट की गई, एक्सरसाइज धर्म गार्डियन 2022। ओके, एक्सरसाइज धर्म गार्डियन 2022, और वो कहाँ पे कंडक्ट की गई? बेलगावी, कर्नाटका के अंदर। ओके, अभी आप सबको पता ही होगा कि there are three types of the exercise. देखो कौन कौन सी एक्सरसाइज है उसके बारे में बात करते हैं। एक होती है मिलिट्री एक्सरसाइज, एक होती है एयरफोर्स की एक्सरसाइज और एक होती है नेवी की एक्सरसाइज, राइट। मिलिट्री एक्सरसाइज का कौन अंदर कौन पार्टिसिपेट करता है? बटालियन। एयरफोर्स की एक्सरसाइज के अंदर पार्टिसिपेट करते हैं एयरक्राफ्ट्स, और नेवी के अंदर पार्टिसिपेट करते हैं शिप्स, राइट। नेवी के अंदर कौन पार्टिसिपेट करते हैं? शिप्स। तो यस, अभी ये कौन सी एक्सरसाइज है? एक मिलिट्री एक्सरसाइज है, बराबर। मिलिट्री एक्सरसाइज के अंदर कौन पार्टिसिपेट करेगा? बटालियन, राइट। आई थिंक आपको ये समझ में आया होगा। ओके, और ये एक्सरसाइज का नाम क्या है? एक्सरसाइज धर्म गार्डियन। तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से देखो, डिफेंस सेक्टर के अंदर ये एक्सरसाइज वाले क्वेश्चंस बहुत आते हैं कि कोई पर्टिकुलर एक्सरसाइज का नाम, वो कौन सी कंट्रीज़ के बीच में होती है और, और कहाँ पे होती है और उसके अंदर किसने पार्टिसिपेट किया। तो यहाँ पे एक्सरसाइज धर्म गार्डियन वो इंडिया और जापान के बीच में हो रही है। ओके, वो कहाँ पे हुई? बेलगावी कर्नाटका के अंदर। ओके, और इंडिया की तरफ से उसमें कौन से बटालियन ने पार्टिसिपेट किया? Fifteen battalion Maratha light infantry regiment of the Indian army, बराबर। बटालियन का नाम क्या है? Maratha light infantry regiment of the Indian army. Okay, Japan की तरफ से किसने पार्टिसिपेट किया वो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, राइट। ओके, अभी थोड़ी हम इंडिया और जापान के बीच में हिस्ट्री की बात करें, उनके डिप्लोमेटिक रिलेशन की हिस्ट्री की बात करें तो ये इंडिया और जापान के बीच में जो ये एक्सरसाइज हो रही है ना, अ, धर्म गार्डियन, वो कब से हो रही है? 2018 से हो रही है और हर साल इंडिया के अंदर हो रही है। उसके अलावा इंडिया और जापान के बीच में, अ, जो डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप वो कब एस्टेब्लिश हुए थे? 1952 के अंदर। तो अभी उसके कितने साल कंप्लीट हुए? 70 साल कंप्लीट हुए। ये 70 साल कंप्लीट हुए, उसी की याद के अंदर गवर्नमेंट ने अभी रिसेंटली, उम, एक कमेमोरेशन लोगो लॉन्च किया है, एक लोगो लॉन्च किया particularly ministry of external affairs ने हमारे, और वो लोगो के अंदर एक पीकॉक है और एक ग्रीन फ्रीजन है। पीकॉक को आपको पता है कि वो इंडिया का नेशनल बर्ड है और ग्रीन फ्रीजन किसका नेशनल बर्ड है? जापान का नेशनल बर्ड है, राइट। तो आई थिंक आपको थोड़ा सा समझ में आया होगा। ओके, नेक्स्ट न्यूज़, गवर्नमेंट ने अभी लॉन्च किया एक door step crop insurance distribution drive, मेरी पॉलिसी मेरे हाथ, अंडर द प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना। ओके, सबसे पहले मैं आपको प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के बारे में बात करूं तो ओके, व्हाट इज़ प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना? एक्चुअली फ्रेंड्स, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना है ना 2016 के अंदर लॉन्च किया गया था। उसका मेन ऑब्जेक्टिव था कि to provide the financial support to the farmers suffering the crop loss और damage arising out of the natural calamities. कि नेचुरल कैलेमिटी की वजह से जी-, जो भी फार्मर्स को जो क्रॉप लॉस होते थे उनके अगेंस्ट में उनको फाइनेंशियल सपोर्ट प्रोवाइड करना, ये अ, योजना का मेन मोटिव था जो 2016 के अंदर लॉन्च की गई थी। ओके, ओके, ठीक है। ये योजना के अंदर अगर आपको आपने सब्सक्राइब किया है और अगर आपको बेनिफिट लेना है तो जब भी आपका क्रॉप लॉस हो उसके 72 आवर्स के अंदर आपको क्लेम करना पड़ेगा। सबसे पहला पॉइंट कि जब भी आपका क्रॉप लॉस हो नेचुरल कैलेमिटी के जस्ट 72 आवर्स के अंदर आपको उसका क्लेम करना पड़ेगा। और आप क्लेम कहाँ कहाँ से कर सकते हो? क्रॉप इंश्योरेंस एप्लीकेशन के थ्रू, कॉमन सर्विस सेंटर के थ्रू और द नियरेस्ट एग्रीकल्चर ऑफिसर के through. Okay, common service centre मतलब पता है ना फ्रेंड्स के जहाँ पे गवर्नमेंट, गवर्नमेंट के बिहाफ में लोग काम करते हैं। फॉर एग्जांपल पहले के, अभी तो आप गूगल पे से कर लेते हो, मतलब ऑनलाइन ही आप कर लेते हो, एल आई सी के प्रीमियम भरना, बिल पे करना, इलेक्ट्रिसिटी के। तो पहले क्या था, होती थी कोई एक पर्टिकुलर दुकान पे लोग जाएंगे जहाँ पे वो लोग बिल को कलेक्ट करते थे, वो बोलते हैं कॉमन, कॉमन सर्विस सेंटर। तो कॉमन सर्विस सेंटर के अंदर से आप ये क्लेम कर सकते हो, एग्रीकल्चर ऑफिस के थ्रू क्लेम कर सकते हो और क्रॉप इंश्योरेंस एप्लीकेशन के थ्रू भी ये आप जो भी आपका जो लॉस हुआ है वो 72 आवर्स के अंदर आपको क्लेम करना पड़ेगा। ये योजना का मेन उसका एक फीचर है, राइट। ओके, तो गवर्नमेंट ने एक अभी इनिशिएटिव लॉन्च किया है। वो इनिशिएटिव इसका मेन पर्पस ये है कि जो मैंने आपको बताया ना कि बहुत सारे फीचर्स ऐसे हैं प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के कि जो फार्मर्स को पता नहीं रहता है। तो गवर्नमेंट अभी तक, अभी देखो जो भी पॉलिसी आप लोगे ना उसके हार्ड कॉपी आपके हाथ में वो कुरियर के थ्रू आती है, राइट। लेकिन गवर्नमेंट ने ये एक डिस्ट्रीब्यूशन ड्राइव लॉन्च किया, मेरी पॉलिसी मेरे हाथ। मतलब जो फार्मर प्रधानमंत्री फसल बीमा, बीमा योजना को परचेस करेगा उसकी जो पॉलिसी पेपर्स हैं वो गवर्नमेंट ऑफिसर खुद उनको जाके देके उनको समझाए कि पॉलिसी के अंदर क्या-क्या फीचर्स है, क्या-क्या बेनिफिट है, क्योंकि फार्मर को पता ही नहीं रहता कि कब क्लेम करना चाहिए, कैसी हालत में क्लेम, क्लेम करना चाहिए, वो पॉलिसी के फीचर क्या है। तो वो सब उनको, उनके बारे में उनको अवेयर करने के लिए ये गवर्नमेंट के द्वारा ये डिस्ट्रीब्यूशन ड्राइव लॉन्च की गई, मेरी पॉलिसी मेरे हाथ। आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से अभी रिसेंटली एक मेरी पॉलिसी मेरे हाथ एक door step crop insurance distribution drive launch की कि वो कौन सी योजना से रिलेटेड है, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, मोस्ट टाइम पे क्वेश्चन है। और कौन सी मिनिस्ट्री के द्वारा लॉन्च किया गया, ministry of agriculture and farmers welfare के द्वारा। आई थिंक आपको समझ में आया होगा, right. Next news, yes friends, Madhabi Puri Buch becomes the first woman, Madhabi Puri Buch become the first woman to be appointed as a SEBI chairman. उन्होंने किसको सक्सेड किया? अजय त्यागो को। सेबी को आपको पता ही होगा सेबी क्या है, कैपिटल मार्केट रेगुलेटर। सेबी क्या है? कैपिटल मार्केट रेगुलेटर है, राइट। सेबी क्या है? कैपिटल मार्केट रेगुलेटर है। तो उनके जो अभी चेयरमैन बने वो माधबी पुरी बुच बने। वो चेयरमैन तो बने, लेकिन वो अभी तक की पहली वुमेन है कि जो सेबी के चेयरमैन बनी। अभी तक कोई वुमेन सेबी के चेयरमैन नहीं बनी। वो पहली, वो फर्स्ट पर्सन है कि जो प्राइवेट सेक्टर से बिलोंग करते हैं जो सेबी को हेड करेंगे। और उसके अलावा वो फर्स्ट नॉन आईएएस है कि जो सेबी के चेयरमैन बने। अभी तक जितने भी सेबी के चेयरमैन बने वो आईएएस पर्सन थे, पब्लिक सेक्टर से बिलोंग करते थे, और अभी तक कोई भी वुमेन सेबी के चेयरमैन नहीं बने थे। लेकिन ये तीनों के अंदर फर्स्ट पर्सन बनी माधबी पुरी बुच। बहुत इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट है। सेबी के बारे में मैंने यहाँ पे स्टैटिक फैक्ट्स लिखा है, उसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, वो कौन से एक्ट के अंदर में काम करता है, so and so, right, okay. अभी रिसेंटली राफेल नाडाल ने कैमरन नोरी को हराया और मैक्सिकन ओपन जीता। कितनी बार? फोर्थ टाइम। बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है क्योंकि स्पोर्ट्स के अंदर एग्जामिनर का फेवरेट, मैं बोलूँ ना, स्पोर्ट टेनिस है। ओके, यस, देखो सबसे पहली न्यूज़ कि मैक्सिकन ओपन किसने जीता? राफेल नाडाल ने। उसने किसको हराया? कैमरन नोरी को हराया। राफेल नाडाल कौन सी कंट्री से बिलोंग करते हैं? राफेल नाडाल है स्पेनिश। ओके, कैमरन नोरी को, अ, कौन सी कंट्री से बिलोंग करते हैं? यूके से बिलोंग करते हैं। इतने पर्सन, इतने क्वेश्चंस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, और ये राफेल नाडाल ने मैक्सिकन ओपन जीता तो सही, लेकिन कितनी बार जीता? ये फोर्थ टाइम जीता। और पिछले तीन बार उसने कब कब जीता था वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। दो, सबसे पहली बार उसने 2005 में जीता था, 2013 के अंदर जीता था, और अब थर्ड बार 2020 के अंदर, अभी फोर्थ टाइम 2022 के अंदर। एक इंपॉर्टेंट फैक्ट ऐसा है कि जब 2005 में उसने पहली बार जीता था तब वो सबसे यंगेस्ट प्लेयर था to win the Mexican Open, और 2022 के अंदर जब उसने फोर्थ टाइम जीता ना तब वो सबसे oldest player to Mexican Open, to win the Mexican Open, right. Okay, ये राफेल नाडाल का टोटल नाइन्टी फर्स्ट एटीपी टाइटल था। अभी देखो आपको पता ही होगा कि टेनिस के अंदर है ना चार ग्रैंड स्लैम आते हैं। टेनिस के अंदर कितने? चार ग्रैंड स्लैम आते हैं। फर्स्ट है यूएस ओपन, सेकंड है Wimbledon Open, third French Open और फोर्थ ऑस्ट्रेलियन ओपन, राइट। ये चार ग्रैंड स्लैम आते हैं। ये चार ग्रैंड स्लैम हर साल खेले जाते हैं, राइट। ये चार ग्रैंड स्लैम के अलावा जितने भी, अ, टेनिस के अंदर इवेंट्स होते हैं ना वो एटीपी टाइटल के अंदर गिने जाते हैं, राइट। ये चार ग्रैंड स्लैम के अलावा जितने भी, अ, टेनिस के अंदर इवेंट होते हैं वो एटीपी के अंदर गिने जाते हैं। ATP titles, association of the tennis professional. ATP का फुल फॉर्म क्या है? एसोसिएशन ऑफ टेनिस प्रोफेशनल्स, बराबर।
ओके, एटीपी का फुल फॉर्म है association of tennis professionals. Okay, तो ये चार ग्रैंड स्लैम के अलावा जितने भी टूर्नामेंट्स साल के अंदर होते हैं ना, वो एटीपी टाइटल्स गिने जाते हैं। तो राफेल नडाल का ये नाइन्टी फर्स्ट एटीपी टाइटल था। ओके, और सबसे ज़्यादा एटीपी टाइटल जीतने वाले आ, कौन है? सबसे ज़्यादा एटीपी टाइटल जीतने वाले हैं जिमी कॉर्नर्स। जिमी कॉर्नर्स नाम के एक पर्सन है जिसने जिन्होंने सबसे ज़्यादा एटीपी टाइटल जीते हैं और उन्होंने कितने एटीपी टाइटल जीते हैं? वन जीरो नाइन। उसके बाद रोजर फेडरर जिन्होंने एक सौ तीन एटीपी टाइटल जीते हैं और उसके बाद ninety four ATP title Ivan Lendl और उसके बाद राफेल नडाल का नाम आता है, राइट। तो yes, exam point of view से कि अभी रिसेंटली मैक्सिकन ओपन किसने होता है? राफेल नडाल। किसको हराया? कैमरन नोरी। राफेल नडाल कौन सी कंट्री से बिलोंग करते हैं? कैमरन नोरी कौन कौन सी कंट्री से बिलोंग करते हैं? ये राफेल नडाल का फोर्थ मैक्सिकन ओपन था, तो उन्होंने पहली बार कप जीता था, राइट। और उनका कितना ये कौन सा एटीपी टाइटल था? नाइन्टी फर्स्ट। सबसे ज़्यादा एटीपी टाइटल जीतने वाले कौन है? जिमी कॉर्नर। रोजर फेडरर ने कितने एटीपी टाइटल जीते हैं अभी तक, राइट। तो ये सारे क्वेश्चंस बन सकते हैं। ओके, आई थिंक आपको समझ में आया होगा, बराबर। ओके ओके और एक इम्पोर्टेंट फैक्ट कि राफेल नडाल ने अभी तक दो हज़ार बाईस के अंदर एक भी टूर्नामेंट नहीं हारी है। उन्होंने मेलबर्न समर सेट वन करके एक टूर्नामेंट हुआ था, वो भी जीता है, ऑस्ट्रेलियन ओपन भी जीता और मैक्सिकन ओपन एटीपी भी जीता, राइट। तो अभी तक दो हज़ार बाईस तक अंदर आ, के जितने भी इवेंट्स हुए हैं पर अभी वो राफेल नडाल अनडिफीटेड रहे हैं, राइट। ओके, चलो अभी बात करें नेशनल साइंस डे की। नेशनल साइंस डे बहुत ही इंपॉर्टेंट डे है, वो हर साल कौन से डे के ऊपर सेलिब्रेट किया जाता है? ट्वेंटी एट फरवरी को। ट्वेंटी एट फरवरी के दिन नेशनल साइंस डे सेलिब्रेट किया जाता है। ओके, अभी ट्वेंटी एट फरवरी को ही क्यों नेशनल साइंस डे सेलिब्रेट किया जाता है? क्योंकि उसी दिन हमारे जो चंद्रशेखर वेंकटा रामन, सी वी रामन, उन्होंने एक चीज़ को डिस्कवर किया था, उनको बोलते हैं द रामन इफेक्ट। आपने नाम सुना होगा, रामन इफेक्ट को डिस्कवर किया था। रामन इफेक्ट डिस्कवरी क्या है कि how the light is scattering, light कैसे डिस्ट्रीब्यूट होती है, वो एक डिस्कवरी, उसको बोलते हैं रमन इफेक्ट। वो सी वी रामन ने नाइनटीन ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट फरवरी को डिस्कवर किया था। तो उनकी ही वो डिस्कवरी की याद के अंदर ये हर साल ट्वेंटी फरवरी को नेशनल साइंस डे सेलिब्रेट किया जाता है, राइट। नेशनल साइंस वीक भी सेलिब्रेट किया जाता है ट्वेंटी सेकेंड टू ट्वेंटी एट फरवरी हर साल। ओके, और इस बार नेशनल साइंस डे की थीम क्या थी? Integrated approach in science and technology for the sustainable future. Integrated approach in science and technology for the sustainable future, ये उसकी थीम थी। तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से नेशनल साइंस डे कब आता है? ट्वेंटी फरवरी को। नेशनल साइंस वीक ट्वेंटी सेकेंड फरवरी से ट्वेंटी एट फरवरी। इस बार नेशनल साइंस डे की थीम क्या थी? ओके, और कौन सी डिस्कवरी के याद में ये सेलिब्रेट किया जाता है? Raman effect. Okay, right. Okay, उसके अलावा उसके बैकग्राउंड के बारे में थोड़ी बात करें ओके, सबसे पहले नेशनल साइंस डे कब सेलिब्रेट किया गया था? 20 फरवरी 1987 को। सबसे पहले नेशनल साइंस डे 20 फरवरी 1987 को सेलिब्रेट किया था। और उसी नेशनल साइंस डे के ऊपर दो अवार्ड भी दिए जाते हैं, एक तो साइंस पॉपुलराइजेशन अवार्ड और एक SERB women excellence award. Science popularisation award कौन सी संस्था के द्वारा दिया जाता है? Department of science and technology के द्वारा। और सर्ब वुमेन एक्सेलेंस अवार्ड कौन सी संस्था के द्वारा दिया जाता है? सर्ब के द्वारा। उसका फुल फॉर्म क्या है? Science and engineering research board के द्वारा। Science and engineering research board के द्वारा। समझ में आ रहा है? देखो नेशनल साइंस डे के ऊपर दो इंपॉर्टेंट अवार्ड जो नेशनल अवार्ड माने जाते हैं, national award for the science popularisation, वो किसको मिलता है कि जो पर्सन और जो ऑर्गेनाइजेशन ने साइंस और टेक्नोलॉजी को बहुत प्रमोट किया है, बराबर लोगों को इनकरेज किया है साइंस एंड टेक्नोलॉजी के अंदर इन्वेंट करने के लिए, तो उनको ये अवार्ड दिया जाता है। और सर्व वुमेन एक्सेलेंस अवार्ड किसे दिया जाता है कि जो वुमेन ने साइंस के अंदर बहुत ही अच्छा काम किया है, जिन्होंने कोई इनोवेटिव पेटेंट लॉन्च किए है वो वुमेन को, लेकिन उनकी एज 40 साल से कम होनी चाहिए वुमेन की एज, तो वो वुमेन को ये अवार्ड दिया जाता है सर्ब के द्वारा, साइंस इंजीनियरिंग रिसर्च बोर्ड के द्वारा। I think आपको ये समझ में आया होगा। One of the important day था नेशनल साइंस डे। ओके, कि अभी recently cabinet committee of the economic affairs ने ऑफर किया एक approve offering of the coal via common e auction window. देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। हाँ, क्या अभी तक कोल जो स्पेसिफिकली इंडिया के अंदर 95% कोल है ना, कोल इंडिया लिमिटेड के द्वारा प्रोड्यूस किया जाता है। आपने नाम सुना होगा कोल इंडिया लिमिटेड का। कोल इंडिया लिमिटेड के द्वारा 95% कोल को प्रोड्यूस किया जाता है और कोल इंडिया लिमिटेड अपने द्वारा जो भी कोल प्रोड्यूस किया जाता है वो दो सेक्टर को देती है, एक पावर सेक्टर और एक non regulated sector. Power sector और नॉन रेगुलेटेड सेक्टर। और अभी तक उन दोनों के लिए अलग से ऑक्शन विंडो खुलता था। पावर सेक्टर के लिए भी अलग से ऑक्शन होता था और नॉन रेगुलेटेड सेक्टर के लिए भी अलग से ऑक्शन होता था। लेकिन कोल इंडिया लिमिटेड के अंडर में जो भी कंपनी काम करती है वो क्या करती थी कि पावर सेक्टर, अब उनको पता है कि वो डोमेस्टिक काम कर रही है पावर सेक्टर, तो उनको कम प्राइस के अंदर पैसा दे, आ, कोल देगी। और जो नॉन रेगुलेटेड सेक्टर जो ट्रेडिंग के अंदर कोल का ट्रेडिंग करते हैं, इंपोर्ट एक्सपोर्ट करते हैं, उनको ज़्यादा पैसे के अंदर कोल, आ, कोल बेचती थी। अभी कोल इंडिया लिमिटेड के अंदर जितने भी कंपनीज थी ये डिस्क्रिपेंसी पावर सेक्टर और नॉन रेगुलेटेड सेक्टर के बीच में रखती थी। तो गवर्नमेंट ने उसको ही अवॉइड करने के लिए एक कॉमन विंडो लॉन्च कर लिया, common e auction window to purchase and sell the coal, right. मतलब पावर सेक्टर और नॉन रेगुलेटेड सेक्टर के लिए अभी सेम प्राइस के ऊपर कोल मिलेगा, कोल इंडिया लिमिटेड के द्वारा जितने भी कोल प्रोड्यूस होता है वो उसके द्वारा, राइट। तो उसका बेनिफिट क्या होगा, देखो उसका बेनिफिट ये है फ्रेंड कि एक तो सिंगल रेट मिलेगा सबको for all the consumers, okay, और एलिमिनेशन ऑफ द डिस्क्रिमिनेशन, जो दोनों के बीच में डिस्क्रिमिनेशन होता था कि भाई power sector, coal companies power sector को कम प्राइस पे कोल देती थी और जो नॉन रेगुलेटेड सेक्टर थे उनको ज़्यादा प्राइस पे कोल देती थी, बराबर। तो वो जो दोनों के बीच में डिस्क्रिमिनेशन था वो कम हो जाएगा, वो एलिमिनेट ही हो जाएगा, क्योंकि दोनों के बीच में कॉमन ई ऑक्शन विंडो है, राइट। ओके, एक तीसरी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पे कि आपको पता है कि इंडिया के अंदर एक बात है कि 2030 तक, 2030 तक एक टारगेट रखा गया है कि पेट्रोल के अंदर 20% इथेनॉल को, 20% इथेनॉल को ब्लेंड किया जाएगा। कितना? 20% इथेनॉल को ब्लेंड किया जाएगा 2030 तक, इंडिया का टारगेट है। अभी भी इथेनॉल ब्लेंड होता ही है, बराबर, अभी 5% तो हो ही रहा है, राइट। तो अभी 5% हो रहा है, लेकिन अ, अभी कितना परसेंट हो रहा है फ्रेंड्स? 5%, राइट। देखो benefits of the e auction window क्या है, एक तो सबको सिंगल रेट के ऊपर मिलेगा, single rate for the all the consumers, that is one rate. कि अभी तक जो डिस्क्रिमिनेशन हो रही थी कि पावर सेक्टर के लिए अलग प्राइस के ऊपर और नॉन रेगुलेटेड सेक्टर के लिए अलग प्राइस के ऊपर जो कोल मिल रहा था वो सभी को सेम रेट के ऊपर मिलेगा। सेकंड कि जो, हाँ, ये जो डिस्क्रिपेंसी हो रही थी उसका एलिमिनेशन हो गया, ओके। थर्ड, थर्ड क्या है कि अगर कोई कंपनी कोल को उस परचेज के, वो पर्पज़ के लिए प्रोड्यूस कर रहा है, वो यूज़ कर रहा है कि जिसकी मदद से मिथेनॉल बने, मिथेनॉल, क्योंकि मिथेनॉल का मेन यूज़ इथेनॉल प्रोड्यूस करने के लिए होता है और इथेनॉल का यूज़ पेट्रोल के अंदर ब्लेंडिंग करने के लिए होता है। तो इथेनॉल का यूज़ एक्चुअली कार्बन एमिशन कम करने के लिए यूज़ किया जा रहा है आजकल, ओके। तो वो मिथेनॉल कि जहाँ पे जिसके अंदर कोल यूज़ होता है, अगर कोई कंपनी ये मिथेनॉल को बनाती है और उसके लिए उसको कोल चाहिए, बराबर, तो गवर्नमेंट ने ऐसा बोला कि ऐसी कंपनी को ये ऑक्शन के अंदर पार्टिसिपेट करने की ज़रूरत नहीं है। कोल इंडिया लिमिटेड को अंदर जितने भी कंपनी काम कर रही है उसको स्पेसिफिक वो कंपनीज के लिए कोल साइड में रखना ही पड़ेगा, राइट। तो गवर्नमेंट ने ऐसी कंपनीज के जो कोल गैसिफिकेशन प्लांट्स एस्टेब्लिश कर रही है, बराबर, उनको कोल को परचेस करने की ये ई ऑक्शन विंडो के ऊपर से ज़रूरत नहीं है, ऐसा बोला है। आई थिंक आपको समझ में आया होगा। यस, अभी देखो, ओके, गवर्नमेंट ने दो कि लॉन्ग टर्म कोल अलॉटमेंट, एक पॉइंट है ना, long term allotment of the coal to their own gasification plant. जो गैसिफिकेशन प्लांट जो कंपनी ने एस्टेब्लिश किए गए हैं उनको लॉन्ग टर्म कोल अलॉटमेंट मिलेगा, उनको ये ऑक्शन के अंदर आने की ज़रूरत ही नहीं है, राइट, क्योंकि वो लोग कार्बन एमिशन को कम करने के लिए काम कर रहे हैं एक्चुअली, तो गवर्नमेंट ने उनको इंसेंटिव टाइप का दिया है थोड़ा सा, ओके। एक दूसरा एक बेनिफिट ये है कि अगर आप ई ऑक्शन विंडो के थ्रू जाते हो और जो भी कोल आप परचेस करते हो तो वो कोल का बाय डिफ़ॉल्ट ट्रांसपोर्टेशन, अगर कोई आप स्पेसिफिक मोड सिलेक्ट नहीं करते तो बाय डिफ़ॉल्ट ट्रांसपोर्टेशन कौन से रूट से होगा? रेल मोड से होगा। एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि अगर आप ट्रांसपोर्टेशन का कोई भी मोड सिलेक्ट नहीं करते ई ऑक्शन विंडो के ऊपर कोल परचेस करने के टाइम, तो by default transportation rail mode से होगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, आई थिंक आपको समझ में आया होगा। Okay, cabinet committee of the economic affairs ने अभी एक नेशनल रोल आउट किया आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन का, जिसका बजट कितना रखा गया है? 1600 करोड़। कितने साल तक? 5 साल तक। देखो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि क्या किया गया है उसके अंदर। देखो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, देखो कि अ-, अभी, अभी देखो अभी क्या होता है कि फॉर एग्जांपल एक आप जनरल प्रैक्टिस करने प-, करने वाले के पास गए, जनरल प्रैक्टिस कोई डॉक्टर कर रहा है, आप उसके पास गए, अ, उसने आपसे पूछा, वो एक नॉर्मल डिसीज़ आपको हो, उसने आपसे पूछा कि भाई आपको क्या हुआ है, उस आपने जो भी बताया ना उसने उ-, उसका रिकॉर्ड एक डिजिटल पोर्टल के ऊपर रख लिया, उसने अपना रिकॉर्ड एक डिजिटल पोर्टल के ऊपर रख लिया और वो पोर्टल का एक्सेस सभी डॉक्टर के पास होगा, सभी डॉक्टर के पास होगा वो पोर्टल का एक्सेस। उसने जो भी लिखा है ना वो सभी डॉक्टर पढ़ पाएंगे, राइट, ओके, क्योंकि एक डिजिटल पोर्टल है, वो जितने भी रजिस्टर्ड डॉक्टर हैं उनके पास उसका एक्सेस होगा। ओके, तो, तो अभी आप फ्यूचर में जब भी आपको कोई बड़ी बीमारी होगी, कोई बड़ी सर्जरी करवानी है, तब बड़े सर्जन के पास जाओगे, बड़े सर्जन के पास जाओगे। सर्जन अभी तक क्या होता था कि सर्जन आपको पूछेगा आपको पास्ट में क्या तकलीफ है, कुछ शरीर के अंदर ऐसा कोई बीमारी है कि जिसकी वजह से उसको पता चले कि ऑपरेशन करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। तो कभी कभार क्या होता है कि जो अ, हमको कुछ थोड़ा सा आइडिया नहीं भी रहता कि भाई हम, अ, ऐसा कुछ, अ, हमको लगता है कि नहीं है इतना इंपॉर्टेंट, लेकिन इतना इंपॉर्टेंट होता है। लेकिन अभी डॉक्टर्स क्या करते हैं कि जो पास्ट में जो जनरल प्रैक्टिशनर्स ने जो मतलब पास्ट के अंदर जितने भी, अ, हेल्थ रिकॉर्ड थे वो डॉक्टर्स अपने आप अपने, अ, वो जो पे-, अ, पेशेंट के जो हेल्थ पोर्टल है वहाँ पे जाके पढ़ सकते हैं, राइट। मतलब वो जो हमारा हेल्थ रिकॉर्ड है पेशेंट का वो हर एक डॉक्टर के पास, जो रजिस्टर्ड डॉक्टर है उनके पास अवेलेबल रहेगा। ओके, तो ये एक मिशन, ये आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन का एक मेन मोटिव है कि पेशेंट का हेल्थ रिकॉर्ड सभी के पास अवेलेबल हो। अभी ऐसा नहीं है कि डॉक्टर खुद से ही अपना आपका हेल्थ रिकॉर्ड अपडेट कर पाएगा कि खुद से ही, मतलब अपडेट तो कर पाएगा लेकिन आपकी सम्मति से। आप ज-, जिस तरह से अपनी बैंक, बैंक अकाउंट के अंदर ट्रांजेक्शन करने के लिए आप बैंक को अपना अकाउंट नंबर वगैरह देते हो ना, उसी तरह आपके हेल्थ रिकॉर्ड के अंदर अपडेशन करने के लिए आपको डॉ-, डॉक्टर को अपना हेल्थ अकाउंट नंबर देना पड़ेगा। हाँ, Ayushman Bharat health account number देना पड़ेगा। उसका फुल फॉर्म है ए B H A Ayushman Bharat health account number देना पड़ेगा अगर आपको यस अपने हेल्थ अकाउंट के अंदर कुछ भी अपडेशन करवाना हो तो। ये पूरा एक पेशेंट का हेल्थ रिकॉर्ड को डिजिटल करने का ये मिशन का मेन मोटिव है। तो आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन के बारे में बात करें तो ये मिशन अभी पूरे नेशन वाइड लॉन्च किया गया है गवर्नमेंट के द्वारा, ministry of health and family welfare के द्वारा। और उसको इम्प्लीमेंट कौन कर रहा है इंडिया के अंदर, उसको एग्जीक्यूट कौन कर रहा है, नेशनल हेल्थ अथॉरिटी। ओके, और ये मिशन एक्चुअली 2020 के अंदर लॉन्च किया गया था पायलट बेसिस के ऊपर, आप देख सकते हो 2020 के अंदर पायलट बेसिस के अंदर लॉन्च किया गया था। और ये पायलट बेसिस के अंदर कहाँ कहाँ पे लॉन्च किया गया था, लद्दाख, चंडीगढ़, दादरा नगर हवेली, पुडुचेरी, अंडमान निकोबार आइलैंड, लक्षद्वीप, ये सब यूनियन टेरिटरीज के अंदर लॉन्च किया था 2020 के अंदर। लेकिन अभी उसको पूरे नेशन वाइड लॉन्च किया गया है और उसको इम्प्लीमेंट कौन करेगा, नेशनल हेल्थ अथॉरिटी। और सभी पेशेंट्स के पास ये आब होगा, Ayushman Bharat health account number, वो आपको डॉक्टर्स को देना पड़ेगा। डॉक्टर वो पोर्टल पे जाके आपका अकाउंट नंबर लिख के सभी डेटा आपका वो वहाँ पे देख सकते हैं, राइट। तो ये आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन के बारे में बात की है, बहुत इंपॉर्टेंट मिशन है। और इसके लिए गवर्नमेंट ने कितने रुपीस एलोकेट किए हैं, 1600 करोड़ रुपया एलोकेट किए हैं। कितने साल तक, 1600 करोड़ रुपया 5 साल तक एलोकेट किए हैं। आई थिंक आपको थोड़ा सा समझ में आया होगा, राइट। ओके ओके कि अभी recently Canada become the first country to approve the use of the Covifenz. Covifenz का यूज़ अप्रूव करने वाला पहला कंट्री कौन बना, कनाडा। अभी कोविफेंस क्या है, एक कोविड नाइन्टीन वैक्सीन है, कोविड नाइन्टीन वैक्सीन है, नॉर्मल वैक्सीन नहीं है, वो प्लांट बेस्ड वैक्सीन है, मतलब आयुर्वेदिक वैक्सीन है। तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कि वर्ल्ड की पहली प्लांट बेस्ड कोविड नाइन्टीन वैक्सीन जिसका नाम है कोविफेंस, उसको अप्रूव करने वाला पहला स्टेट कौन, पहला कंट्री कौन सा बना, कनाडा। और उसको डेवलप किसके द्वारा किया गया है, मेडिकागो इंक के द्वारा। मेडिकागो इंक एक बायोफार्मा कंपनी है जिसको कौन ओन करता है, मित्सुबिशी केमिकल के द्वारा ओन किया जाता है, राइट। तो यस कि Canada becomes the first country to approve the use of the Covifenz, world's first plant based COVID vaccine. Okay, thank you. Next news, yes, क्या अभी रिसेंटली अभिषेक सिंह जो अभी तक डिजिटल इंडिया कॉरपोरेशन के सीईओ थे, उनको अभी नए सीईओ बनाए गए नेशनल ई गवर्नेंस डिवीजन के। National e governance division friends बहुत ही इंपॉर्टेंट संस्था है national e governance division. Yes, अभी हर एक मिनिस्ट्री अपनी अपना काम डिजिटल हो जाए उसके लिए बहुत प्रयत्न कर रही है। तो उसके लिए जो भी टेक्निकल असिस्टेंस प्रोवाइड कर रहे हैं ना, वो संस्था का नाम क्या है, नेशनल ई गवर्नेंस डिवीजन। वो, वो संस्था खुद कौन से मिनिस्ट्री के अंडर में है, ministry of electronics and information technology के अंडर में है। यस, तो ये संस्था कब एस्टेब्लिश की गई थी, 2009 के अंदर। तो अभी उसके नए सीईओ अपॉइंट किए गए अभिषेक सिंह, जो पहले डिजिटल इंडिया कॉरपोरेशन के सीईओ थे। ओके, नेक्स्ट, और एक टेनिस की न्यूज़ आई कि अभी रिसेंटली डेनिल मेडवेडेव जो नए ATP world number one player बन गए हैं टेनिस के। डेनिल मेडवेडेव वो कौन सी कंट्री से बिलोंग करते हैं? रसिया। जो ATP world number one tennis player बन गए हैं मेन कैटेगरी के, जिन्होंने किनको पीछे रखा है? नोवाक जोकोविक। नोवाक जोकोविक कौन सी कंट्री से बिलोंग करते हैं? सर्बिया से, राइट। देखो ये न्यूज़ इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि नोवाक जोकोविक जो अभी हारे हैं ना, राइट, नोवाक जोकोविक को जिन्होंने उनको पीछे छोड़ा है ना, बराबर, वो अभी तक 361 वीक तक, 361 वीक तक वो कंटिन्यूसली वर्ल्ड नंबर वन थे। नोवाक जोकोविक जो अभी दूसरे नंबर पे पहुंच गए हैं सर्बिया के प्लेयर, वो 361 मतलब ऑलमोस्ट सात साल तक कंटिन्यूसली फर्स्ट नंबर पे थे और उनको पीछे छोड़ के डेनिल मेडवेडेव फर्स्ट नंबर पर बने हैं, इसलिए ये इंपॉर्टेंट है। और उसके अलावा एक फैक्ट ऐसा है कि अभी तक बिग फोर टॉप चार टेनिस के अंदर जोकोविक, रोजर फेडरर, राफेल नडाल और एंडी मरे करके चार खिलाड़ी है ना, वो 18 साल से राज करते थे और ये, ये पहले ऐसे खिलाड़ी है जो ये टॉप फोर से बाहर है, मतलब टॉप फोर में उनका नाम नहीं आता था और अभी वो फर्स्ट नंबर पे है, राइट। तो मेडवेडेव ने अभी रिसेंटली एक टूर्नामेंट जीता था 2021 के एंड के अंदर यूएस ओपन, ये ग्रैंड स्लैम का नाम है। तो वो एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है कि अभी रिसेंटली मेडवेडेव ने कौन सा टूर्नामेंट जीता, यूएस ओपन 2021, राइट। ओके, देखो अभी India slips to three spots to 120 on 17 SDG goals. Okay, एक रिपोर्ट लॉन्च किया गया है, उसका रिपोर्ट का नाम है state of India's environment report 2022। Report का नाम है state of India's environment report 2022 और वो कौन सी संस्था के द्वारा लॉन्च किया गया? Department of sorry down to earth, down to earth नाम की एक संस्था है, डाउन टू अर्थ नाम की एक संस्था है, उसके द्वारा ये रिपोर्ट लॉन्च किया गया DTE state of India's environment report 2022। वो रिपोर्ट के मुताबिक जो sustainable development goal SDG sustainable development goal जो 2030 तक, 2030 तक सभी कंट्रीज़ को अचीव करने हैं, उसमें इंडिया ने कितना प्रोग्रेस किया है वो इस रिपोर्ट के अंदर दिखाया गया है डाउन टू अर्थ नाम की संस्था के द्वारा कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल की जो 2030 तक 17 ऐसे डेवलप सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं जो यूएन के द्वारा डिसाइड किए गए हैं कि जो 2030 तक सभी कंट्रीज़ को अचीव करने हैं। और 2030 तक अचीव तो करने वो टारगेट ईयर पता है, लेकिन उसमें प्रोग्रेशन किसने किया ये ये रिपोर्ट के अंदर बताया गया है, राइट। तो ये रिपोर्ट के मुताबिक सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के प्रोग्रेशन के अंदर इंडिया का रैंक कौन सा है? 120, जो 2020 2021 के अंदर कितना था? 117।
2021 के अंदर 117 था, अभी कितना हो गया 120। ओके, टोटल कितनी कंट्रीज़ का सर्वे किया गया? यूएन के अंदर टोटल 192 कंट्रीज़ है, 192 कंट्रीज़ है उसका सर्वे किया गया है, उसमें से इंडिया का रैंक है 120, दो हज़ार और 2021 के अंदर कौन सा 117, राइट। ओके यस, तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के बारे में बात करें फ्रेंड्स, तो एक बहुत इंपॉर्टेंट 17 गोल है कि जो फ्यूचर के मतलब सस्टेनेबल, मतलब जो डेवलपमेंट सस्टेन करे, ऐसा नहीं कि डेवलप होके तुरंत बैठ जाए, जो लॉन्ग टाइम तक चले, ऐसे 17 गोल्स रखे गए एस डी जी 1 से एस डी जी 17 तक। कभी हम डिटेल में उसके बारे में डिस्कस करेंगे, बहुत अच्छा टॉपिक है। तो ये 17 गोल्स के अचीवमेंट में अभी तक इंडिया कहाँ तक पहुँचा वो ये रिपोर्ट के अंदर state of India's environment report 2022 किसके द्वारा लॉन्च किया, डाउन टू अर्थ नाम की एक संस्था है उसके द्वारा लॉन्च किया गया है, राइट। तो हाँ, अभी एक उसने एक state wise union territory wise भी बोला है कि इंडिया के अंदर कौन से स्टेट ने कितना काम किया अभी तक। तो सबसे अच्छा काम किया है जो स्टेट वाइज की बात करें तो केरला फर्स्ट नंबर पे, तमिलनाडु हिमाचल प्रदेश सेकंड नंबर पे है। थर्ड पोजीशन किसके द्वारा है? गोवा, कर्नाटका और आंध्र प्रदेश के द्वारा एंड उत्तराखंड के द्वारा, राइट। सबसे खराब परफॉर्मेंस है झारखंड एंड बिहार का। सबसे खराब परफॉर्मेंस किसका है? झारखंड एंड बिहार का। और यूनियन टेरिटरीज की बात करें सबसे अच्छा परफॉर्मेंस है चंडीगढ़ का। ओके, तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल को अचीव करने के लिए सबसे अच्छा, ये जो रिपोर्ट के मुताबिक सबसे अच्छा परफॉर्मेंस केरला के द्वारा, बड़े स्टेट्स की बात करें बराबर, यूनियन टेरिटरीज के बात करें सबसे अच्छा परफॉर्मेंस चंडीगढ़ का, सबसे खराब परफॉर्मेंस है बिहार का, राइट। तो ये जो डाउन टू अर्थ नाम की संस्था है ना, वो common centre for the science and environment C S C के अंडर में वो काम करते हैं। सी एस सी का फाउंडर है अनिल अग्रवाल, डायरेक्टर जनरल है सुनीता नरेन और हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली के अंदर। ओके, आई थिंक आपको समझ में आया होगा। ओके, एप स्केल एकेडमी, अभी रिसेंटली एक एकेडमी का एस्टेब्लिशमेंट किया गया, कौन सी दोनों संस्था के द्वारा? गूगल और ministry of electronics and information technology MeitY, MeitY के द्वारा। ये ministry of electronics and information technology का शॉर्ट फॉर्म है। मीटी और गूगल के द्वारा एक एकेडमी लॉन्च किया गया, एप स्केल एकेडमी। ये एकेडमी का लॉन्च करने का मेन पर्पस ये है कि वो आइडेंटिफाई करेगी और सपोर्ट करेगी promising Indian startups and help them grow into the successful global business. अब देखो टोटल 100 ऐसी स्टार्टअप्स को यहाँ पे आइडेंटिफाई किया जाएगा और उनको डेवलप किया जाएगा। ये ऐसी स्टार्टअप होगी कि जो ऑलरेडी इंडिया के अंदर ऐप डेवलपमेंट का काम कर रही है। अब ये ऐप स्केल एकेडमी का मेन पर्पस ये है कि जो स्टार्टअप डोमेस्टिक लेवल के ऊपर ऐप को डेवलप करे ना, वो ग्लोबल एप्लीकेशन बनाए, गेमिंग के ऊपर काम करें, राइट। आप यहाँ पे देखो उसका मेन मोटिव है कि गेमिंग के ऊपर काम करे। The main sectors of the, ये cohort include education, education sector के ऊपर एप्लीकेशंस बनाए, हेल्थ सेक्टर के ऊपर, फाइनेंस सेक्टर के ऊपर, सोशल सेक्टर के ऊपर, गेमिंग के ऊपर, ई कॉमर्स के ऊपर एप्लीकेशंस बनाए ग्लोबल लेवल के ऊपर, राइट। अमेजन जैसी एप्लीकेशन इंडिया के अंदर बने इंडिया के स्टार्टअप्स के द्वारा, तो उनके लिए उनको ट्रेन किया जा रहा है एप्स्केल एकेडमी के द्वारा। और एप्स्केल एकेडमी किसके द्वारा, अ, अ, लॉन्च की गई है? गूगल और गूगल और ministry of electronics and information technology के द्वारा लॉन्च की गई है ये संस्था। हंड्रेड स्टार्टअप्स को वो ट्रेन करेगी to develop the global level applications, right. Okay, okay, उसका मेन पर्पस ये है। आई थिंक आपको समझ में आया होगा, राइट। अभी रिसेंटली एक और एक रिपोर्ट लॉन्च किया गया, वेल्थ रिपोर्ट 2022, किसके द्वारा? नाइट फ्रैंक के द्वारा। एक नाइट फ्रैंक नाम की एक संस्था है, उसके द्वारा एक रिपोर्ट लॉन्च किया गया, वेल्थ रिपोर्ट। उसके मुताबिक India ranks third in billionaire population globally, और सबसे ज़्यादा बिलियनियर कहाँ पे है? यूएस के अंदर। कि अभी रिसेंटली एक वेल्थ रिपोर्ट लॉन्च किया गया, किसके द्वारा? नाइट फ्रैंक के द्वारा। उसके मुताबिक सबसे ज़्यादा बिलियनर्स कहाँ पे है? यूएस के अंदर। और इंडिया का रैंक के सबसे ज़्यादा बिलियनर पॉपुलेशन के अंदर कहाँ कौन सा है? थर्ड नंबर है। ओके, इंडिया के अंदर हम पर्टिकुलरली बात करें तो एक टेबल की ही बात कर लेते हैं हम कि सबसे ज़्यादा वेल्थ मतलब बिलियनर्स कहाँ पे हैं? यूएस के अंदर, उसके बाद चाइना के अंदर, थर्ड नंबर पे इंडिया है। और इंडिया के अंदर हम पर्टिकुलरली बात करें कि सबसे ज़्यादा हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल्स कहाँ पे, बिलियनर्स कहाँ पे हैं, तो मुंबई, हैदराबाद और पुणे के अंदर। अभी आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बस ये जस्ट रैंकिंग एक से तीन की आपको याद रखनी है। और एक नई कैटेगरी इस बार ऐड की गई थी, जस्ट नॉलेज पर्पज़ के लिए मैं बात करूँ कि रिपोर्ट को जब तैयार किया गया तब एक नई कैटेगरी ऐड की गई, next generation category. Next generation category add की गई। अभी नेक्स्ट जनरेशन कैटेगरी के अंदर ऐसे बिलियनियर्स को शामिल किया गया है कि ऐसे कि फॉर एग्जांपल इंडिया के अंदर सौ बिलियनियर्स है, तो इसमें से ऐसे कितने बिलियनियर्स हैं जिसने अभी कुछ सालों के लिए, कुछ साल पहले ही बिजनेस को एस्टेब्लिश किया है और अभी बिलियनर बन गए हैं, बाईजूस जैसे, राइट। तो ऐसे कितने नेक्स्ट जनरेशन बिलियनर्स हैं, तो वो उसका भी मतलब एक अलग से कैटेगरी इस बार हाँ रखा गया है वेल्थ रिपोर्ट के अंदर, जो नाइट फ्रैंक के द्वारा लॉन्च किया गया था, राइट। ओके, अभी एक field assessment of the Swachh Survekshan 2022 launch किया गया ministry of housing and urban affairs के द्वारा। ओके, हाँ, सबसे पहले तो मैं बात करूँ स्वच्छ सर्वेक्षण क्या है। आपको पता है कि स्वच्छ भारत मिशन, स्वच्छ भारत मिशन के बारे में तो आपको पता ही होगा कि स्वच्छ भारत मिशन क्या है। स्वच्छ भारत मिशन के दो पार्ट है फ्रेंड्स, एक तो स्वच्छ भारत मिशन अर्बन और एक स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण।
Right. Yes, Swachh Bharat mission urban वो ministry of housing and urban affairs के अंदर है। ये जो स्वच्छ भारत मिशन अर्बन है वो ministry of housing and urban affairs के अंदर में है, और स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण है वो मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के अंदर में है। नाम सुना होगा मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति। स्वच्छ भारत मिशन एक्चुअली 2014 के अंदर लॉन्च किया गया था और इसके दो पार्ट है, स्वच्छ भारत मिशन अर्बन और स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण। ये Swachh Bharat mission urban ministry of housing and urban affairs के अंडर में है और स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के अंडर में है। ये जो असेसमेंट हो रहा है ना कि स्वच्छ भारत मिशन को सिटीज़ के द्वारा, डिस्ट्रिक्ट के द्वारा कितने अच्छे से इम्प्लीमेंट किया गया है, उसी का सर्वेक्षण है। स्वच्छ भारत मिशन लॉन्च किया गया था 2014 के अंदर और स्वच्छ भारत जो ये स्वच्छ सर्वेक्षण जो, अ, है, अस-, एक फील्ड असेसमेंट है वो 2016 के अंदर लॉन्च किया गया था, मतलब दो साल के बाद। कि 2014 से सो-, अ, 15 के बीच में स्वच्छ भारत किस तरह से इम्प्लीमेंट किया गया है उसका हर एक सिटी के अंदर उसका एक इवोल्यूशन है। ये स्वच्छ सर्वेक्षण 2022 स्वच्छ सर्वेक्षण का मेन पर्पस ये है जो 2016 से स्टार्ट किया गया है। हर साल स्वच्छ भारत मिशन हर एक सिटी हर एक डिस्ट्रिक्ट किस तरह से इम्प्लीमेंट करता है, इसका मेन पर्पस ये है, बराबर, वो देखना, समझे। तो ये उसका सातवां मतलब ये पार्ट था स्वच्छ सर्वेक्षण 2022 जो ministry of housing and urban affairs के द्वारा लॉन्च किया गया, राइट। ये लॉन्च किया गया तो उसके अंदर एक खास बेनिफिट, खास एक इस बार की जो खास बात है कि अभी तक क्या था कि जो सिटीज़, अ, के अंदर स्वच्छ भारत मिशन इम्प्लीमेंट हो रहा था उसमें से अभी तक 40% सिटीज़ का ही मतलब एक सैंपल लिया जाता था कि 40% सिटीज़ ने कैसा, अ, परफॉर्म किया, उसके मुताबिक फिर एज्यूम किया था कि बाकी के सिटीज़ ने ऐसा ही परफॉर्म किया होगा, फिर उसके अकॉर्डिंग रैंकिंग दिया, दिया जाता था, राइट। लेकिन इस बार के स्वच्छ सर्वेक्षण के अंदर जो सैम्पलिंग है वो 100%, मतलब जितनी भी सिटीज़ ने पार्टिसिपेशन किया है स्वच्छ भारत मिशन के अंदर वो सभी का आकलन यहाँ पे किया गया और सभी के इवोल्यूशन के लिए गवर्नमेंट ने टोटल 3000 एसेसर्स को अपॉइंट किया है। और 3000 एसेसर कौन सी कंपनी के हैं? इप्सोस रिसर्च प्राइवेट लिमिटेड के कंपनी के 3000 एसेसर्स के द्वारा स्वच्छ सर्वेक्षण 2022 जो ministry of housing and urban affairs के द्वारा लॉन्च किया गया वो किया जाएगा। I think आपको इतना समझ में आया होगा, राइट। चलो ओके ओके। तो अभी तक क्या था, जस्ट सिटीज़ को ही इंक्लूड किया जाता था कि इस, अ, जो सिटीज़ ने पार्टिसिपेट किया है उनको है, उनका ही इवोल्यूशन किया जाए। लेकिन इस बार से कुछ डिस्ट्रिक्ट्स को भी इंक्लूड किया गया है कि अभी डिस्ट्रिक्ट जो सिटीज़ के अंदर जो डिस्ट्रिक्ट है कि सिटीज़ का डिस्ट्रिक्ट वाइज परफॉर्मेंस कैसा है तो उस, उसको भी मतलब इंक्लूड किया जाएगा। तो district rankings have also been inducted for the first time. इस बार के स्वच्छ सर्वेक्षण का एक महत्व का एक पॉइंट है। ओके ओके देन एक दूसरी बात कि स्वच्छ टेक्नोलॉजी चैलेंज, स्वच्छ टेक्नोलॉजी चैलेंज भी इस बार लॉन्च किया है कि जो कंपनी, जो ऑर्गेनाइजेशन एक अच्छा इनोवेटिव आइडिया देगी कि जिसकी मदद से स्वच्छ भारत मिशन और बढ़ सके और इम्प्रूव हो सके, तो वो कंपनी को स्वच्छ टेक्नोलॉजी चैलेंज अवार्ड भी दिया जाएगा। इस बार एक नया एक अवार्ड टाइप भी रखा गया है कि जो इनोवेटिव आइडिया कि जो स्वच्छ भारत मिशन को बहुत ज़्यादा इम्प्रूव करता है तो उसको ये अवार्ड दिया जाएगा। ओके राइट, तो यस, तो ये दो तीन चीज़ें इस बार ऐड की गई है। ओके, बाकी स्वच्छ सर्वेक्षण की बात करें, मैंने आपको बोला उस तरह कि 2016 के अंदर ministry of housing and urban affairs के द्वारा लॉन्च किया गया और एक कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट क्रिएट करता है वो सिटीज़ के अंदर, डिस्ट्रिक्ट के अंदर कि हमको स्वच्छ, आप अभी देखते होंगे कि जब जब से स्वच्छ भारत मिशन लॉन्च किया गया, अभी पहले हम जब आ, मतलब कुछ भी हम कहीं पे भी फेंक देते थे, लेकिन अभी हमको मतलब आ, कोई ना देखता हो फिर भी हमको अंदर से आता है कि नहीं, हमको कुछ आ, अब हमारे आसपास का एरिया स्वच्छ रखना ही चाहिए, राइट। तो ये मतलब ह्यूमन मेंटालिटी है, सब करते हैं तो मैं भी करूँ ऐसा, राइट। ओके चलो ओके कि अभी recently government particularly women and child development जो मिनिस्टर है हमारी स्मृति ईरानी, उन्होंने एक पाँच लाख का इंश्योरेंस लॉन्च किया है ओएससी वर्कर्स के लिए। ओएससी वर्कर्स, ओएससी वर्कर का फुल फॉर्म है one stop centre, one stop centre, OSC worker. ये ऐसे वर्कर होते हैं कि जो केयर करते हैं, जो मेंटली इल पीपल होते हैं ना, जो आ, आप बोलते हो पागल पीपल होते हैं ना, मेंटली इल के जो आ, जिनकी मतलब मेंटल स्टेबिलिटी अच्छी नहीं हो, उनकी केयर करते हैं, राइट। कि OSC worker, one stop centre worker, right. तो उनको पाँच लाख का हेल्थ इंश्योरेंस अभी प्रोवाइड किया गया, किसके द्वारा? वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट जो मिनिस्टर है स्मृति ईरानी के द्वारा। और एक प्रोजेक्ट भी लॉन्च किया गया, स्त्री मनोरक्षा प्रोजेक्ट, स्त्री मनोरक्षा प्रोजेक्ट। ये प्रोजेक्ट के अंदर वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट मिनी और एक संस्था है ministry of women and child development और एक संस्था है निमहंस करके, निमहंस करके एक संस्था है और ministry of women and child development दोनों साथ में मिलके जो ये ओएससी वर्कर है, वन स्टॉप सेंटर वर्कर है, उनको ट्रेन करेगी कि वो फर्दर अच्छी तरीके से मेंटली इल पीपल को और ज़्यादा अच्छी तरीके से उनकी केयर करे। तो अभी देखो निमहंस नाम की संस्था का फुल फॉर्म क्या है? National institute of the mental health and neuro science. जहाँ पे भी न्यूरो साइंस की बात होगी, बराबर, जहाँ पे भी मेंटल स्टेबिलिटी की बात होगी, यहाँ पे ये संस्था के नाम आ, बात होगी, राइट। क्योंकि एक एपेक्स बॉडी है मेंटल हेल्थ के अंदर, national institute of the mental health and neuro science और ministry of the women and child development ने दोनों साथ में मिलकर ये स्त्री मनोरक्षा प्रोजेक्ट लॉन्च किया है। ये प्रोजेक्ट लॉन्च करने का उसका मेन मोटिव है कि जो ट्रेन किया जाए ओ वर्कर्स को ज़्यादा से ज़्यादा कि जो फर्दर अच्छी तरीके से मेंटली इल पीपल को और ज़्यादा तरीके से अच्छी तरीके से केयर करे, ट्रीट करे, जिसकी वजह से वो जल्दी से सही हो जाए, राइट। तो ministry of women and child development के बारे में मैंने यहाँ पे लिखा है, उनके मिनिस्टर्स और मिनिस्टर ऑफ स्टेट के बारे में, right. Okay, Swiss Swiss to become the world's first airline to use a solar aviation fuel. Okay, exam point of view से वन वर्ड क्वेश्चन कि अभी रिसेंटली वर्ल्ड की पहली एयरलाइन कौन सी बनी कि जिसने सोलर एविएशन फ्यूल को यूज़ किया है। सोलर एविएशन फ्यूल मतलब ऐसा फ्यूल कि जो सोलर की मदद से आ, बना है, सोलर की मदद से कुछ प्रोसेस होके ये फ्यूल बना है सूर्य ऊर्जा की मदद से, राइट। तो first airline to use solar aviation fuel Swiss. Swiss कहाँ की एयरलाइन है? स्विट्ज़रलैंड की। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इतना ही इंपॉर्टेंट है कि सोलर एविएशन फ्यूल को यूज़ करने वाली पहली एयरलाइन कौन सी बनी? स्विस। वो कहाँ की एयरलाइन है? स्विट्ज़रलैंड की, राइट। तो बाकी इसमें से कुछ इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, जस्ट वन वर्ड क्वेश्चन था, लेकिन ये पहली बार सोलर एविएशन फ्यूल का यूज़ किया गया इसलिए मैंने स्लाइड के अंदर ऐड किया गया है, राइट। ओके ओके अभी दो न्यूज़ है, एक स्पोर्ट्स के बारे में है कि अभी रिसेंटली एक वर्ल्ड आर्करी पैरा चैम्पियनशिप हुआ, उसमें सबसे पहले तो वो कहाँ पे हुआ? दुबई के अंदर। उसमें इंडिया की जो पूजा जतियन करके एक खिलाड़ी है वो become the first Indian to win the individual silver in the para championship. देखो अभी रिसेंटली वर्ल्ड लेवल के ऊपर world archery para championship, world archery मतलब तीरंदाजी, आर्करी पैरा चैंपियनशिप हुआ, वो कहाँ पे हुआ? दुबई के अंदर। उसमें पहली कौन सी ऐसी खिलाड़ी बनी कि जो first Indian to win the individual silver, जो इंडिविजुअल पर्सन ने सिल्वर जीता पहली बार कोई पैरा चैंपियनशिप के अंदर, तो वो बनी पूजा जतियान। अभी देखो जब भी कोई अनफेमस स्पोर्ट्स पर्सन जो एक बड़ी मतलब एक सिद्धि हासिल करता है तब उनके बारे में ज़्यादातर हम अभी फॉर एग्जांपल नीरज चोपड़ा है, जब उन्होंने ओलंपिक जीता तब उनके बारे में हमको पता चला, राइट। उसी तरह पूजा जतियन कि जिसके बारे में अभी तक हम जानते भी नहीं थे, लेकिन उन्होंने एक बड़ा टूर्नामेंट जीता, तो अब न्यूज़ के अंदर कैसे आता है, एग्जाम के अंदर कैसे आता है कि पूजा जतियन जब जो इस अभी पहली पैरा चैंपियनशिप इंडिविजुअल पर्सन बनी जिसने सिल्वर मेडल जीता, जो दुबई के अंदर एक टूर्नामेंट हुआ था, वो कौन सी स्पोर्ट्स से बिलोंग करती है? तो आर्करी से। ऐसे टाइप के क्वेश्चन आते हैं फ्रेंड्स कि स्पोर्ट्स उनके वो कौन से स्पोर्ट्स से बिलोंग करते हैं, तो आर्करी से, राइट। तो एक एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट था। और एक important day world wild life day 2022 वो कब सेलिब्रेट किया जाता है? 3 मार्च को। और उसकी थीम रखी गई थी कि recovering key species for the ecosystem restoration. जो वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे की जो थीम रखी गई थी कि recovering the key species for the ecosystem restoration, और 2022 का जो वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे 3 मार्च को सेलिब्रेट किया गया। Okay, electronics and information technology minister Ashwini Vaishnaw ने अभी उद्घाटन किया थर्ड एनआईसी टेक कॉन्क्लेव 2022। एनआईसी का फुल फॉर्म है national informatics centre. National informatics centre tech conclave एक अभी रिसेंटली लॉन्च किया गया हमारे electronics and information technology minister Ashwini Vaishnaw के द्वारा, राइट। अभी ये टेक कॉन्क्लेव जब, अ, अभी उसका उद्घाटन किया गया और टेक कॉन्क्लेव की थीम क्या रखी गई थी कि next generation technologies for the digital government. Digital government के लिए next generation technology. The National Informatics Centre has been organising the tech conclave focused on the emerging technologies applicable specially in the e governance. देखो, सबसे पहला, सबसे पहला question exam point of view से कि ये जो टेक कॉन्क्लेव हर साल कौन सी संस्था के द्वारा अ, मनाया जाता है, ऑर्गेनाइज किया जाता है? National informatics centre. National informatics centre कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर में काम करता है? Ministry of electronics information technology के अंडर में काम करता है। ये दो क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। इस बार की थीम क्या रखी गई थी कि next generation technologies for the digital government. Government का मेन एक मिशन चल रहा है कि आईटी ऑफिसर्स के जितने भी मिनिस्टर्स हैं, मिनिस्टर्स के बारे में नहीं, जितने भी ऑफिशियल्स हैं, IT officials, right, information technology के जितने भी ऑफिशियल्स हैं उनको ट्रेन किया जाए, एक तो साइबर सिक्योरिटी के अंदर, साइबर सिक्योरिटी के अंदर और एक डिजिटल गवर्नेंस के अंदर, ई गवर्नेंस के अंदर। ओके, क्या अभी रिसेंटली एक, अ, फरवरी एंड के अंदर ही हम बात करें कि क्या आईटी ऑफिशियल्स हैं जो गवर्नमेंट के अंदर काम करते हैं उनको साइबर सिक्योरिटी के, अ, अंदर लॉन्च का ट्रेन करने के लिए गवर्नमेंट ने एक, अ, कंपटीशन लॉन्च किया था, एक ट्रेनिंग ऑर्गेनाइज की थी। उसी तरह कि यही आईटी ऑफिशियल्स ई गवर्नेंस के अंदर अच्छा काम करे, ई गवर्नेंस के अंदर कुछ ना कुछ डेवलप करे, इसलिए गवर्नमेंट उनको ट्रेन कर रही है ये टेक कॉन्क्लेव के थ्रू। और ये टेक कॉन्क्लेव किसके द्वारा एस्टेब्लिश किया जाता है, ऑर्गेनाइज किया जाता है? एनआईसी के द्वारा। एनआईसी कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर में काम करती है? Ministry of electronics and information technology के अंडर में काम करती है। आई थिंक आपको अभी तक समझ में आया होगा, राइट? सिंपल। ओके ओके अभी एक और एक रिपोर्ट है कि इंडिया ने अभी 2021 के अंदर अभी तक का सबसे ज़्यादा सोलर कैपेसिटी ऐड किया है, 10 gigawatt, highest ever in the year. और ये रिपोर्ट किसके द्वारा लॉन्च किया गया है?
मेरकॉम इंडिया रिसर्च रिपोर्ट। तो जब भी कोई रिपोर्ट आता है तो वो रिपोर्ट का टाइटल, वो रिपोर्ट किसके द्वारा लॉन्च किया गया और रिपोर्ट का रिपोर्ट का मेन कंटेंट क्या है। मेन कंटेंट ये है कि इंडिया ने 2021 के अंदर 10 गीगावाट सोलर कैपेसिटी को ऐड किया है, जो अभी तक का सबसे हाईएस्ट है इन सिंगल ईयर, और ये रिपोर्ट लॉन्च किया गया है मेरकॉम इंडिया रिसर्च रिपोर्ट के द्वारा, राइट। अभी ये पूरी न्यूज़, ये डेटा जस्ट आप एक बार रीड कर लेना, जस्ट पूरा डेटा ही डेटा है, आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। जस्ट ये टाइटल आप देख लेना कि इंडिया ने 10 गीगावाट सोलर कैपेसिटी 2021 के अंदर ऐड किया, क्योंकि 10 गीगावाट आप नंबर इंपॉर्टेंट है क्योंकि सबसे ज़्यादा है अभी तक, इसलिए वो कौन से रिपोर्ट के द्वारा किसके द्वारा लॉन्च किया गया था, ये जस्ट एक सिंपल क्वेश्चन आ सकता है, ओके। और इंडिया के हम एक कुछ गोल्स के बारे में आपको बात कर दूं कि इंडिया ने एक गोल सेट किया है कि वो 2022 तक, 2022 के एंड तक, 2022 के एंड तक 175 गीगावाट रिन्यूएबल एनर्जी एस्टेब्लिश कर देंगे 2022 के एंड तक, और 2030 के अंत तक इंडिया 450 गीगावाट रिन्यूएबल एनर्जी एस्टेब्लिश कर लेगी। ये टारगेट मैं अभी क्यों आपको दिखा लिखा रहा हूँ, क्योंकि ये बार बार एग्जाम में आता है कि 175 गीगावाट रिन्यूएबल एनर्जी इंडिया कब तक एस्टेब्लिश करेगी, 2022 तक, और 450 गीगावाट रिन्यूएबल एनर्जी इंडिया 2030 तक एस्टेब्लिश करेगी। वो इंडिया ने दो टारगेट सेट किए हुए हैं, राइट। बहुत इंपॉर्टेंट टारगेट है, इसलिए मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ, ठीक है, ओके। लास्ट न्यूज़ कि अभी रिसेंटली जेट एयरवे ने अपॉइंट किया Sanjeev Kapoor as a chief executive officer CEO. Jet Airways appoint Sanjeev Kapoor as a CEO. Jet Airways जिसने अब जिस जो जिसको अभी सीज किया गया था वो अभी फिर से अपना ऑपरेशन चालू कर रहा है, तो उन्होंने अपने नए सीईओ को अपॉइंट किया है संजीव कपूर को, राइट। जेट एयरवेज के बारे में बात करो, फाउंडर है नरेश गोयल, 1992 के अंदर उसका एस्टेब्लिश हुआ था, न्यू दिल्ली के अंदर उसका हेडक्वार्टर है। I think आपको आज की न्यूज़ के अंदर समझ में आया होगा। Thank you very much and will meet in next video. Okay, thank you.